जाखर निशत्रा में पीएम मोदी की रैली पीएम बोले भीड़ बता रही है जून के नतीजे पीएम मोदी ने राहूल गांदी पर निशाना शारती हुए कहा है कि शहजादे को अपनी उम्रे से भी कम सीट मिलने जा रही है पीएम मोदी की निशाने पर रहे जेमेम और कांग्रेस पीएम बोले जेमेम और कांगरेस के ठिकानों से नोटों के पहार निकल रहे हैं यहां मंतری, मंतری का पीएस, पीएस का का पनौकर भी वह्षटर चार में डूबा है पी एम मोदी ने विश्टर के खिलाफ रड़ाई के लिए मोदी सरकार को बताई जरूरी बोले ऐसे विश्ट लोगों पर कौन कारवाई कर सकता है आपका बेटा मोदी ये काम करेगा पी एम मोदी ने चत्रा से बीजेपी के लोगसवा प्रत्याश्वी कालेच रेंट सिंग के लिए कर रहे हैं चुनाव प्रचार कौंग्रिस के केंद्रे पार्टी से सिध्धी टक कर औरुशा के कंद्माल में पी एम मोदी ने की रैली कहा देश की सेवा कर आपका गर्ज चुकाऊंगा औरुशा में पी एम मोदी ने किया दावा बोले लोगसवा चुनाव में अपने सारे रिकार्ड तोड़ने वाली है बी जे पी पीयम मोदी ने कॉंगरिस पर लगाय डर फैलाने का रूप बोले इस बार 50 सीटों पर सिम्ट रहिए कॉंगरिस मौनडी शुणकर एएर के बजान पर पीयम मोदी का बड़ा हमला बोले वो कहते हैं कि पाकिस्तान के पास एटम बम गोंगरिस देश का मन मारती है पिये मोदी ने पाकिस्तान पर कसा तंच कहा पाकिस्तान के बंब का कोई खरिदार नहीं 26-11 हमले का जिक्री करते हुए पिये बने कॉंग्रेस पर किया वार बोले कॉंग्रेस आतंकवाद के सरपरस्त पर कारवाई करने की हिम्मत भी ना कर सकी पिये मोदी ने वन्ट से एक बार फिर दो राया बड़ा दावा कहा आप लिख लीजिए चार जून बीजेडी की एक्सपारी डेट है पोखरंड परमाणू परिक्षण का भी पिये मोदी ने किया जिकर कहाच 20 साल पहले आज वी के दिन अटल सरकार ने किया था परमाणू परिक्षण ओडिशा के कंदमाल में पी-एम ने मंच पर पदम परुसकर वजीता पूर्ण मासी जानी को किया सम्मानित पूर्ण मासी जानी चड़ी के साहरे चल कर पहुँची थी मंच पर अंतिम जवानत पर जेल से बाहर आये केज्रिवाल ने भगवान की चौकट पर लगाई हाजिरी कनट प्लेस हनुमान मंदिर में किये दर्शन शनी मंदिर और नफग्रे टेंपल भी पहुँचे अर्विंद केज्रिवाल साथ में परिवार के लोग भी रहे मौजूर साउथ दिल्ली के महरोली में दिल्ली के सीम अर्विंद केज्रिवाल का रोड शो केज्रिवाल के साथ देखे पंजाब के सीम भगवंत मान रोड शो में वड़ी भील जेल से निकलने के बाद बोले के जुरिवाल हमें देश से ताना शाही हटानी पड़ेगी साथ ही सुप्रिम कोर्ट के जजों का किया शुक्रिया आमादनी पार्ट्वी दफ्तर बने मंच से अर्विन केजडिवाल ने लोगों को किया संबोधित भगमत मांच, संजय सिंग, संदीप पार्ठा को और पार्टी के कई नेतर है मौजूद जुल से बाहर निकलने को केजडिवाल ने बताया हनुमान जुई करपा कहा आमादनी पार्ट्वी बनाएगी देश का भविश्य सीम केजडिवाल ने कहा आमादनी पार्ट्वी को कुछलने में पी-एम ने कोई कसर नहीं छोड़ी UP को लेकर अर्विंद केजरिवाल ने किया बड़ा दावा कहा अगर BJP जुनाब जीतेगी तो UP का CM बतलेगा अर्विंद केजरिवाल ने पिये मोदी पर भी साधा निशाना कहा PM कमिशन बन नेशन बन लीडर बीजेपी के पिछलत साल पर रटायर के प्लान कर भी केजavors्रीवाल ने साधान निशाना बोरे कब रटायर हो रहे हैं पीयम मोदी केज़िवाल के आरोप उपर बीजेपी ने किया पलटवार कहा हनुमान मंदिर जाने के बाद भी एक बाद भी भगवान राम का नाम नहीं लिया यूपी के सीम यूगी राजितिनाथ ने पिछली सरकारों पर भी साधानेशाना कहा इनके साशन में गरीबों के हक पर पड़ती थी डखैती यूपी के जौनपुर में यूवास नमिलन का आयोजन उत्राखन के सीम पुशकर सिंग धामी भी हुए शामिल अजुदिन ओवेसी के भाई को रोक कर रखने के बजान पर नम्रीत राणा का फलटवार बोली है ऐसे खुखार को हम घर में पालते हैं नम्रीत राणा ने चुटकी लेते हुए अजुदिन ओवेसी कुदी सला कहा अच्छी बात है दवा कर रखा है नहीं तो हमारे रांभक्त और मोदी जी के शेप गली-गली में घूम रहे है कॉंग्रिस ने नाना पटोले के राम मंदिर की शुद्धी करण को लेकर दिये गए बयान पर गिराज सिंग का पलटवार भोले कॉंग्रिस पाकिस्तान से करा ले अपनी पार्टी का शुद्धी करण यूपी के रिप्टी सीएम के शर्पसाथ मारे ने एक बार फिर अखिलेश व्यादव पर साधा निशाना बोले चुनाव में अपनी जमानत भी नहीं बचा पाएंगी अखिलेश ये तेहासिक अंतर से जीतेंगे अखिलेश यादो जी की हो सकता है जमानत भी ना बचे समस्तिपुर में लजेपी रामविलास के नेता चराग फासवा ने तेरस्वी आदव कुदीर में असीहत कहा स्वास्थ का ध्यान दें इतनी कम उमर में इतनी समस्या ठीक नहीं ये लंधाना के चेवला में अमिश्चा ने विवक्ष्व साधा निशाना इंडिया गठबंधन को बताया घोटालों का गठबंधन बिहार में कॉंग्रिस को बड़ा जटका पाईटी प्रवक्ता विनोध शर्मा ने छोड़ा हाथ का साथ रोहनी आचारी ने जनसंपर के दरा नितीश पर साधा निशाना बोली फिर पलटने की कोशिश में हैं पल्टू चाचा बिहार के लिफके सीएम विज़सिदा ने भी कठबंधन की बैठक पुरकसा तैंज कहा पूरा भारत कॉंग्रेस मुक्त बनने जा रहा है अखिलेश यादव ने ट्वीट कर महंगाई विरोजगारी सहित कई मुद्वों पर बीजेपी सरकार पर साधा निशाना बीजेपी उमीदवार सुबरत पाठक पिन्या खिलेश यादव पर लगाया आरोप पहा करनाच में बाहर लाया जा रहा है लोगों को हमाचल प्रदेश के हमिरपूर में केंद्वी मंतरी अन्राक ठाकुर ने निकाला रोड शो इससे पहले की पूजा आरजना अर्याना के पंच्कूला में मुख्यमंतरी नायप सिंग ने चुनावी रैली में लिया हिस्सा चलाया हर बूत हर घर कैमपैन अर्याना के जीन्द में वाक के दौरान लोगों से मिले कॉंग्रिस नेता बुपिंद्र सिंग हुड़ा मांगा समर्थन लखनओ में कई वरष नेताओं ने जौइन की बीजेपी ज़रान यूपी के डिप्टे सीम ब्रजेश पार्टक वहे मौजूद कोटा में स्पी ने दी पुलिस कर्मियों को हिदायत पुलिस कर्मियों के रियूटी पर रीलना बनाने को कहा पीड़ो पुला पाया में राहूल गांधी ने पूर्वी सीम वाई सर राजश रिखरा रेड़ी को दिखिया नमन चड़ाय शुद्धा सुमन करॉली में सांडों की लडाई आम लोगों के लिए बनी मुसीबत लोगों का रास्ता चलना हुआ मुश्किल अयोधिया में प्लास्टिक से होगा पारिश रखों का निर्मान रूड़की के सेंटरल रूड रिसर्च इंस्टिट के वेग्याने कोने अधिकारियों को दीश की त्रेनी वर्दबान ने टी-एम से प्रत्याशी किरतिया अजाद ने किया चुना प्रचाठ लोगों से कहा जीना यहां मरना यहां रोड शो में उब्रजन सहलाव कल सोबह 6 वजे खुलेंगे बदरिनाथ धाम के कपाट भक्तों का लंबा इंतिजार खत्म भगवान बदरी विशाल की डोली धुमधाम से पहुंची बदरिनाथ साथ ही उद्धव की डोली भी पहुंची बदरिनाथ धाम आर्मी बैंड की मधुर धुन के साथ क्लोलियों का स्वागत कल कपाट खुलने से ठीक पहले वद्रिनात धाम पहुंचे की कुबेर की डोली कपाट खुलने के साथ थी उद्दवर कुबेर की मूर्ती भगवान बद्री विशाल के साथ गर्वग्रे में हुगी विराजबान वद्रिनात मंदिर को 15 कमिंटल गेंदे के ही फूलों सजाया गया इसमें पीले हरे और सफेज रंग के फूलों का इस्तिमाल किया गया विश्वी प्रसिद्ध जागिश्वर धाम में मास्टर प्लान के तहट खुदाई में मिला प्राशीन शिवलिंग पंद रवीश अताबदी का हो सकता है शिवलिंग सेक्डों की संख्या में पहुँचे भक्त केदारनाथ यात्रा की हर गती विधी पर नजर रखने के लिए बनाए गया सिस्टीवी कंट्रोल रूम केदारनाथ धाम पैदल मार्ग और केदारनाथ हाईवे पर लगाए गए सवा सो सिस्टीवी कैमरे किदार नाद धाम में खुले भेरवनाथ मंदिर के कपाट वेदी विधान से किया गया बावा भेरवनाथ का पूजन रौतक में बीजेपी दफ्सर पहुंचे पूर विसीये मनुहर लाल खटर बीजेपी कारकरताओं का बढ़ाया होंसला अमरिसर में अटारी बागा वाटर पर विसीयेफ के डीजी ने फिराया सबसे उचाते रंगा सभी ने दीते रंगे को सलामी और जैन में सीम मोहन यादवनी की सिक्समुदाय की लोगों से मुलाकात सीम को पगड़ी पहना कर किया गया स्वागत गोवा की रासधानी पंटजी में काजूत सबका हुआ आयोजन दूर दूर से पहुंच रहे लोग रियासी में एक मुस्लिम शक्स ने पेश की कौमी एक्टा की मिसाल मंदिर की सड़क बनाने के लिए दान दी जमीन पी-म ग्रामीट सड़क योशना की और से राज़ारी के स्विवर्ती लाकूं बनाई जारही सड़क शित्री लोगों को मिलेगी राहत डोडा से 45 हज जातियों का समय शिनगर के लिए निकला डोडा के उपायूक ते हर्विद्दर सिंग ने दिखाई हली जंडी 126 वे वारशिक उंटी फ्लावर शो का शांदार आगाज लोगों ने लेजर शो का उठाया लुथ दुहा डायमेंड लीग में नीरत चोपडा का कमाल 88 दशमलव 3-6 मीटर थो कर हासिल किया दूसरा स्थान महिला कुष्टी में देश के लिए शानदार ख़बर पहली बार पाच महिला पहलवान उलमपिक के लिए क्वालिफाई उलमपिक में बिनिश फोगाड अंदिम पंगालने किया क्वालिफाई अन्शू मलिक में शादाया और रूरितिका हुड़ा का भी नाम शामिर पेरलंपिक तेराक समीर वर्वन पेरा सुइंग वर्ड चेंपियनशिप में भारत का करेंगे पत्रिद्व स्विजर लेंड में होगा चेंपियनशिप असम के डिप्रुगर्ड में ब्रहंपुत नदी के जोल स्थर्म रधी जोला पसाशन राहत और बचाफ के लिए तयाग अल्मोडा के लिए राहत की सौगाद लेकर आई बारिश जंगलों में लगी आग से मिली राहत अल्मोडा में आग लगने से अब तक सत्तर त्विजदी जंगल हो चुके हैं खाख बारिश के चलते आग शांत होने के साथ गर्मी से भी मिली राहत श्रीडगर में लगतार मलवा गिरने से बलड़ी नात्रिश के श्राजमार को सिरूप गड़ के पास किया गया बंद लोग हुए परिशान करनटक के हुबली में गर्मी का दौर जारी बाजारों में कूल रोड़ी सी की मांग में अधाफा जल विजद परियोजना का पैनस्टॉक फटने से कांगला जुले के मूल थानगाव में बार्ड जैसी इस्तिती दिली अन्सियार में बदला मौसनम का मिज़ास तेज हवाओं के हसाथ चली धूल भरी आंधी नई दिली के कई लाकों में सुबह हुई बारिश तापमान में आई गिरावट दिली के आसपास के लाकों में तेज हवाओं के कारण गिरे कई जगह पेड जात हुआ प्रभावित नौ फलाइट्स की गई डायवट गाजियाबाद में चली धूल भरी हवाएं मौसम में बदलाव से गर्मी में राहत गाजियाबाद शौहर के कहिस्तों में जोड़दार बारिश तस्वीर आई सामने मौसम बदाग ने यूपी के कई जिलों के लिए जारी की चिताबनी आंधी तुफान का रेड अलर्ट नौईडा गाजियाबाद मत्हुरा अलिगर्ड मेरट और बाकपत में अलर्ट पचास से साथ किलोमेटर की राफ़तार से चलेंगी हवाएं नए सक्री पश्चमी विक्षोप के कारण मौसम में आया बदलाव आज और कल बारिश की अधिक संभावना समेल लाडू के तेरचिरा पल्ली में मौसम ने बदला मिजास कई जगों पर हुई बारिश मैंकदिरों में भारी बारिश, केंपे गोड़ा, हवा ये अदे में भरा पानी चमॉली के पीपल कोटी में बारिश बदला पहाडों का नजारा तापमान में दर्सकी के गिरावट चमॉली में बारिश बदला डेरा दिख रहा धुदनाजारा बागी इश्वर में बारिश लगातार ज़ारी लोगों को गर्मी से मिलेगी राहत बागी इश्वर में बारिश दे किसानों में भी खुशी धान की नरस्तरी के लिए खेतों को मिला पानी काडिस्तान के उदैपुल में जमा जम बारिश से मौसम हुआ सुहाना आज और कल हो सकती है बारिश एक्टेव इकरांद मैसी का वीडियो वारल कैप ड्राइवर सो ही नोग जोग ताज महल के धीदार को पहुंचुई मिस यूनिवर्स सैन निश पलिया सोस सलवार सूट में अपनी साथगी से जीता लोगों का दिल पहली बार पिता बनने वाले जस्टिन बीबर बेवी वंप के साथ वाइफ की फोटो शेयर कर अनाउंस की प्रेग्रेंसी आमिर खान ने फैंस को दिया बड़ा तौफा 25 साल पुरानी फिल्म में सरफरोज का बनाएंगे सीक्वल मनुझ बाचपएक के अपकमिंग फिल्म में भाही राची का ट्रिलर रिलीस जबरदस्थ एक्शन अफसार में दिख्राएं मनुझ